सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने नर्सिंग चैनल पर जिसका नाम है टारगेट नर्सिंग ऑफिसर्स। सो हम फिर से आपके लिए एक नई सीरीज़ यहाँ पर लेकर आए हैं जिसमें जो nursing exam होती है, जिसमें मोस्ट वेटेज टॉपिक होते हैं या मोस्ट वेटेज रहने वाले सब्जेक्ट्स होते हैं, इनके ऊपर हमने एक डेडिकेटेड सीरीज़ बनाने की यहाँ पर शुरुआत की है। सो इसका ये पहला वीडियो है जिसमें हम एनेट फिजियो के बारे में जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है या ये यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। सो बेसिकली ये वीडियोस बनाने में हमारी बहुत मेहनत लगती है, क्वेश्चंस ढूंढना, उनको आ, उनके ऊपर लेक्चर क्रिएट करना, उसको एडिट करना, ये सारे में बहुत मेहनत लगती है। तो मेरा आपसे अनुरोध रहेगा कि प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि लाइक और सब्सक्राइब हमारे लिए एक मोटिवेशन की तरह काम करते हैं, जिनसे हमें एक मोटिवेशन मिलता है हमें नए नए टॉपिक्स पर वीडियो बनाने का। सो I hope आप सभी को हमारा ये नया सीरीज़ पसंद आएगा और आप इस सीरीज़ को भी पिछली सीरीज़ की तरह से तरह से ही प्यार दोगे। और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। So so first question is the life span of RBC is. So जो आरबीसी होती है उसका लाइफ स्पैन कितना होता है? सो, ये सवाल का जवाब तो सभी को पता होगा। अगर आप सभी को पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Option A 80 days, option B 100 days, option C 120 days, option D 140 days. So जो आरबीसी होती है उसका लाइफ स्पैन कितना होता है? सो, इसका जो सही जवाब बनेगा वो होगा 120 डेज। सो बेसिकली आरबीसीज फॉर्मेशन कैसी होती है, उसकी पूरी लाइफ साइकिल क्या होती है, ये हम शॉर्ट में यहाँ पर समझ लेते हैं। सो आरबीसी जो फॉर्मेशन होती है वो बोन मैरो में, आप हम सभी को पता है कि उसकी जो फॉर्मेशन होती है वो बोन मैरो में होती है। बोन मैरो कहाँ पर सिचुएटेड होता है? जो हमारे लार्जेस्ट बोन होते हैं उसके सेंटर में बोन मैरो सिचुएटेड होता है, जैसे कि यहाँ पर। सो, जो स्टेम सेल्स होती है वो क्रिएट स्टेम सेल से हमारे जो different R B Cs, W B Cs and platelet होती है वो उसका फॉर्मेशंस होते हैं। उसके बाद फॉर्मेशंस होने के बाद वो ब्लड स्ट्रीम में उनकी जो फुलफिल उनकी जो वर्क है या उनकी जो ड्यूटीज़ है उनको फुलफिल करने के लिए ब्लड स्ट्रीम में रिलीज़ किया जाता है। उसके बाद according to the age of the that cell वो अपना जो भी फंक्शनिंग है उसको पूरा करके uh, वो फिर अगर सपोज आर बी सीज़ है तो 120 डेज़, डब्ल्यू बी सीज़ है तो 20 टू 15 डेज़ के आसपास उनकी जो लाइफ स्पैन होती है उसको कंप्लीट करके वो कहाँ पर आती है, लीवर या स्प्लीन में। सो, जो स्प्लीन होता है उसको ग्रेवयार्ड कहा जाता है, जो बॉडी का जो ग्रेवयार्ड होता है उसको स्प्लीन कहा जाता है। सो बेसिकली जो आर बी सीज या डब्ल्यू बी सीज होती है वो वहाँ पर आके रिसाइकल या स्टोर्ड की जाती है। उसके बाद ये जो प्रोसेस होती है ये इसी तरह से पूरी तरह से कंप्लीट की जाती है। सो टोटल एक साइकिल कंप्लीट होने में चार मंथ्स का टाइम लगता है। सो ये भी सवाल कभी कभी पूछा जाता है कि टोटल टाइम कितना लगता है एक पूरी जो ब्लड की पूरी जो साइकिल है जिसको हम रिसाइकल करते हैं इसको कितना टाइम लगता है, तो इसको पूरा चार मंथ का टाइम लगता है। सो ये जो सवाल यहाँ पर पूछा गया इसका सही जवाब बनेगा 120 days. Okay, so next question is Which of the following organ is known as a graveyard of the R B Cs? So मैंने अभी आपको बताया कि, अ, इनमें से कौन सा जो ऑर्गन होगा जिसको ग्रेवयार्ड कहा जाता है आर बी सीज का। Option A spleen, option B kidney, option C liver, option D gall bladder. So, अ, इसका भी जवाब आप सभी को पता होगा। इसका जो सही जवाब होगा वो स्प्लीन होगा। सो यहाँ पर हमने एक डायग्राम दी है जिससे कि आपको हेल्प हो पाए कि स्प्लीन जो, स्प्लीन की जो एनाटॉमिकल सिचुएशन, अ, या पोजीशन होती है वो कहाँ पर होती है। सो हम सभी को पता है कि ये एक लीवर है। सो लीवर में दो लोब्स होते हैं, right lobe and left lobe. So left lobe के नीचे हमें स्प्लीन सिचुएटेड होता दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप ये देख रहे हो ये ऑर्गन जो है वो पैंक्रियाज है। सो पैंक्रियाज के टिप पे और जो lower, uh, sorry left lobe of liver है उसके एंटीरियर हम यहाँ पर स्प्लीन को देख रहे हैं। ये जो हमें ग्रीनिश कलर में दिख रहा है वो गॉल ब्लैडर है। सो इससे आपको एक रफ आइडिया आ जाएगा कि हमारा लीवर, गॉल ब्लैडर, पैंक्रियाज ये जो है वो इंटेस्टाइन है, डिओडेनल, अ, इंटेस्टाइन है और ये स्प्लीन है। तो इससे आपको एक आइडिया आ, आ जाएगा कि एनाटॉमिकल पोजीशंस कैसी होती है इनकी। सो, जो ग्रेवयार्ड होता है वो आरबीसीज का उसे स्प्लीन कहा जाता है। So next question is swelling and um, bursting of red cells occur in, uh, isotonic solutions, hypotonic solutions and hypertonic solutions all. So, uh, I intravenous fluids जो होते हैं वो मोस्टली दो तरह के होते हैं, crystalloids and colloids. So, um, crystalloid जो होते हैं वो फर्दरली डिवाइड होते हैं चार पार्ट, तीन पार्ट्स में, isotonic fluids, hypotonic fluids and hypertonic fluids. So इसका जो सही जवाब बनेगा वो होगा hypertonic solutions. Lungs are enclosed with, जो लंग्स होता है वो कौन से लेयर से कवर्ड होता है यहाँ पर पूछा गया है। Pericardium, uh, peristernum, pleural membrane and pericardium. So इसका जो सही जवाब होगा वो प्यूरल मेम्ब्रेन होगा। सो प्यूरल मेम्ब्रेन हम सभी को, बहुत से लोगों को पता होगा प्यूरल मेम्ब्रेन कहाँ पे सिचुएट होता है। ये हम एक डायग्राम में समझ लेते हैं। ये हमारा जो थोरेक्सिक रीजन है, ये सारा ये है, ये जो देख रहे हो थोरेसिक रीजन है, ये हमारे जो लंग्स है और ये लंग्स को इनक्लोज करने के लिए यहाँ पर एक लेयर दिया है जिसे हम प्यूरल कैविटी कहते हैं। Sometime due to the infection इस प्यूरल कैविटी में वहाँ पर फ्लूइड एक्युमुलेशन होता है। वो सिचुएशन को हम एनाटॉमी, सॉरी, वो डिसीज़ कंडीशंस कौन सी होती है ये मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताना। और, उम, वो फ्लूइड जो होता है उसको रिमूव करने के लिए कौन सी टेक्निक या कौन सी प्रोसीजर परफॉर्म की जाती है ये भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि ये बहुत आसान से सवाल है, ये पूछे ही जाते हैं। So next question is heartbeat, heartbeat origination originate from, जो हार्ट, हार्ट बीट होती है उसकी ओरिजिन कहाँ से होती है, जिससे कि जैसे कि हम कंडक्टिव सिस्टम कहते हैं। सो, अ, papillary muscle, S A node, A V node and Purkinje fibres. So, uh, S A node मतलब sino atrial node, atrioventricular node, A V node मतलब आट्रियोवेंट्रिकुलर नोड और पुरकिंजे फाइबर्स। सो इसका जो सही जवाब बनेगा वो होगा एस ए नोड। सो यहाँ पर हम डायग्राम की हेल्प से समझ लेते हैं जो हार्ट की जो कंडक्टिव सिस्टम होती है, जो कि, अ, हम कभी, अ, एक सवाल ऐसा भी पूछा जाता है कि हार्ट के, हार्ट का जो पेसमेकर होता है उसे क्या कहते हैं। सो उसे कहते हैं S A node, sino atrial node. So basically sino atrial node is situated at the top, uh, top of the right atrium, um, which start the conductive impulse, start the conductive impulses which sends to the left atrium and right atrium, and simultaneously it's, uh, transmitted to the AV node, which is atrioventricular node, and then it furtherly divided into the, uh, bundle of branches which, uh, connected to the all over the, uh, ventricles, left ventricle and right ventricle, and, uh, these electrical impulses spre-, spread to the um, bundle branches throughout the left and right ventricle, which causes the ventricle to contract and force them to expel their volume of blood out of, uh, into the, um, out of to the heart. So पूछा गया है कि origination of the heartbeat. So origination of the heartbeat is SA node. So next question is which of the following joint is immovable. So, uh, हम सभी को पता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉइंट्स होते हैं, बट इमूवेबल जॉइंट यहाँ पर पूछा गया है। तो हम पहले ऑप्शन देते हैं fibrous joint, synovial joint, cartilaginous joint and ball and socket of joint. So जो इमूवेबल जॉइंट जो होते हैं, जो कि मूव नहीं, मूव, मूव कर नहीं पाते या उसमें मूवमेंट हम, अ, नहीं कर सकते, वो कौन से जॉइंट होते हैं? वो होते हैं fibrous joint. So next question is the cartilages at the end of the long bone is. So जो लॉन्ग बोन होते हैं उसके एंड में जो कार्टिलेजेस होता है उसे क्या कहा जाता है? So calcified cartilage, fibrous cartilage, hyaline cartilage and elastic cartilage. So basically जो, उम, कार्टिकल, अ, जो कार्टिलेज होते हैं, वो जो लॉन्ग बोन्स में जो कार्टिलेज होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे बेसिकली, अ, हाइलाइन कार्टिलेज कहा जाता है। So there are three major types of cartilages, hyaline cartilage, elastic cartilage and fibro cartilages. So हम यहाँ पर डायग्राम में जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हो, हाइलाइन कार्टिलेज होता है वो ये जो नी जॉइंट है, ये पटेला है, ये नी जॉइंट है। तो नी जॉइंट के जो, नी जॉइंट का जो सुपीरियर पार्ट है यहाँ पर हाइलाइन कार्टिलेज आप यहाँ पर सिचुएटेड देख पा रहे हो। देन इलास्टिक, इलास्टिक कार्टिलेज जो है वो हमारा ईयर होता है, outering side of the ear होता है, ये जो होता है इसे इलास्टिक कार्टिलेज कंसिडर किया जाता है। देन फाइब्रो कार्टिलेज जो होता है वो, अ, सुपीरियर साइड जो है नी जॉइंट की यहाँ पर सिचुएटेड है, यहाँ पर आप देख स-, देख सकते हो। So, at the end of the long bone, so end of the long bone is, uh, कौन सा कार्टिलेज होता है? तो हाइलाइन कार्टिलेज होता है।
So next question is the deltoid region, uh, deltoid region is present in. So deltoid जो है वो एक मसल है, सो वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है बॉडी में और मोस्टली उनका जो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है वो क्या है। सो बेसिकली जो डेल्टॉइड रीजन होता है वो, अ, ह्यूमरस पे प्रेजेंट होता है या फीमर पर प्रेजेंट होता है, रेडियस पर प्रेजेंट होता है, अल्नार पर प्रेजेंट होता है। हम सभी का इसका, हम सभी को इसका जवाब तो पता ही होना चाहिए। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option A, humerus. So basically ये जो देख रहे हो आप, ये है, ये जो बोन आप यहाँ पर देख रहे हो ये वो ह्यूमरस बोन है और इसका ये जो आप यहाँ पर मसल देख रहे हो जो शोल्डर, शोल्डर से बिगिन होके यहाँ पर नीचे की तरफ आ रहा है, इसको डेल्टॉइड मसल कहा जाता है। बेसिकली ये जो मसल है मोस्टली I am injections देने, अडल्ट में I am injection देने के लिए मोस्टली यूज़ किया जाता है। The midline, uh, midline portion of the human sperm contains nucleus, protein, centrioles and mitochondria. So यहाँ पर पूछा गया ये मिड लाइन पोर्शन जो होता है उसको ह्यूमन स्पर्म में उससे, अ, वहाँ पर क्या सिचुएटेड होता है। ये जो है माइटोकॉन्ड्रिया बेसिकली वहाँ पर सिचुएटेड होता है। ये पूरा स्पर्म का, अ, बॉडी है। सो ये जो है वो हेड है, अ, यहाँ पर न्यूक्लियस सिचुएटेड होता है, आप सभी को पता होगा। ये जो है उसकी टेल है। Then, अ, ये जो ऊपर की लेयर आप उसके ऊपर देख रहे हो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की लेयर है। सो बेसिकली जो स्पर्म होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, head, middle space and tail. So उसका जो, अ, हम सभी को पता है mitochondria is a power house of cell, uh, power house of cell होता है। और, अ, जो, अ, स्पाइरल शेप में यहाँ पर आपको जो दिख रहा है वो होता है, अ, माइटोकॉन्ड्रिया। सो यहाँ पर पूछा गया सवाल है मिडल पोर्शन जो होता है उसे क्या कहते हैं, सो वो उसे माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। Which of the following part of the brain controls body temperature and hunger. So यहाँ पर पूछा गया है कि ब्रेन का ऐसा कौन सा पार्ट है जो बॉडी टेम्परेचर एंड हंगर को कंट्रोल यहाँ पर करता है। So option A thalamus, option B, uh, pons, option C cerebellum, option C hypothalamus. So इसका सही जवाब क्या होगा, बॉडी की टेम्परेचर और, अ, हंगर कौन कंट्रोल करता है। सो हमें टेम्परेचर कौन सा पार्ट कंट्रोल करता है ये तो पता है। सो यहाँ पर पूछा गया हंगर कौन सा करता है। सो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा हाइपोथैलेमस। सो हम ये ब्रेन का स्ट्रक्चर देख लेते हैं एक बार। सो बेसिकली हम ये स्ट्रक्चर क्यों देख रहे हैं, क्योंकि हमारी जो anatomy की जो रिवीजन है वो भी यहाँ पर हो पाए साइमल्टेनियसली, क्योंकि, अ, यहाँ पर जो क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं उसी के ऊपर क्वेश्चन आएगा ऐसा तो नहीं है, बट हमें उसकी एनाटॉमिकल पोजीशंस पता चलती है, उसकी अभी, अ, उसकी जो फंक्शनिंग है वो पता चलती है, उसके साइड में कौन-कौन से ऑर्गन सिचुएटेड होते हैं ये भी पता चलता है। सो बेसिकली ये डायग्राम देखने का पीछे का पर्पज़ यही है कि आपको एनाटॉमिकल पोजीशंस, anatomy उसकी अच्छे से पता चल पाए। सो ये जो है वो पूरा ब्रेन है। सो बेसिकली ये जो होता है फ्रंट साइड वो सेरेब्रम होता है। Then ये जो आपको यहाँ पर एक छोटा सा पार्ट दिख रहा है ये पिट्यूटरी ग्लैंड है। Then ये जो है वो सेरेब्रम है। Then ये जो है वो ब्रेन स्टेम है। Then यहाँ से नीचे से स्पाइनल कॉर्ड है। सो यहाँ पर जो आप यहाँ पर ये ऑर्गन देख रहे हो ये होता है thalamus, which controls the temperature and hunger in human. So इसका जो सही जवाब बनेगा वो होगा हाइपोथैलेमस।
So next question, the balance organ in of the ear is. So जो बॉडी होती है उसको बैलेंस करने के लिए ईयर में एक ऑर्गन होता है, उसे क्या कहते हैं? Then organ of Corti, vestibular apparatus, tectorial membrane यानी कॉक्लिया। सो इसका जो सही जवाब होगा वो वेस्टिबुलर अपरेटस होगा। सो, जो बॉडी को, बॉडी की जो बैलेंस मेंटेन करने के लिए जो ऑर्गन ईयर में होता है उसको वेस्टिबुलर अपरेटस कहते हैं। So next question is which of the following statement is true about the weight of the human liver. So जो ह्यूमन लीवर होता है इसका वेट कितना होता है यहाँ पर, यहाँ पर पूछा गया है। Option A one, one K G sorry one K G one point thirty, one point thirty K G to one point fifty six K G, one point forty four K G to one point sixty six K G, one point three six K G to one point seventy one K G, one point six eight K G to one point sixty sorry eighty six K G. So ये वेरी क्यों यहाँ पर दिया गया, क्योंकि according to the weight, according to the physical condition, according to the environment, according to the genetics, हर इंसान की लीवर की जो साइज़ होती है वो डिफ़र हो सकती है। सो, इसके हिसाब से यहाँ पर पूछा गया है। सो, आप सभी को पता होना चाहिए कि लीवर का नॉर्मल वेट कितना होता है। सब कोई कोई कहता है कि लीवर जो है वो सबसे बड़ा ग्लैंड है, बट एक्चुअली या सबसे बड़ा ऑर्गन जो ह्यूमन बॉडी में है वो लीवर है, बट ऐस ये गलत जवाब है। जो स्किन है वो सबसे बड़ा ऑर्गन या ग्लैंड यहाँ पर आ, होता है। सो बहुत से एग्जाम्स में ये पूछा जाता है कि सबसे बड़ा ग्लैंड या सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा होता है। सो सबसे बड़ा ऑर्गन जो होता है वो स्किन होता है, उसके बाद लीवर का नंबर आता है। सो इसका जो सही जवाब होगा वो वन फोर्टी फोर के one point forty four K G to one point sixty six K G के आसपास लीवर का वेट होता है। सो हम अभी ऐसा क्यों नहीं कह सकते कि 1.44 केजी ही है। सो मैंने अभी आपको बताया जैसे कि according to the physical condition, according to the environment, according to genetics, according to the weight and height of the person, ये वेरी कर सकता है। इसकी वजह से इसका यह डिफरेंस यहाँ पर दिया है। So next question, which of the following vitamin is stored in the liver? Option A vitamin K, option B vitamin D, option C vitamin E, option D all of the above. So इनमें से कौन सा ऐसा विटामिन है जो लीवर में स्टोर किया जाता है? सो, इसका जो सही जवाब है वो है all of the above. So जो विटामिन के, डी, ई, ए जो विटामिन होते हैं वो लीवर में ही स्टोर किए जाते हैं। So next question, which of the following cells is involve in the cell mutated immunity, cell mediated immunity?
Leukaemia, T cells, mast cells and thrombocyte thrombocytes. So which of the following cell involves in the cell mediate immunity? Cell mediate immunity में कौन से सेल्स इन्वॉल्व होते हैं? सो बेसिकली हम सभी को पता है कि टी सेल्स जो होते हैं वो मोस्टली इम्यूनिटी में मोस्टली इन्वॉल्व होते हैं। सो इसका जो सो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन टी सेल्स होगा। What is the human heart made up of? जो ह्यूमन हार्ट होता है वो किस मसल्स से मेडअप होता है? सो टिश्यूज़, मसल, स्किन या बोन। सो बेसिकली जो ह्यूमन हार्ट होता है वो मसल्स से, मसल्स को मिलकर तैयार हो तैयार होता है। सो, हमें सभी को पता है कि there are three major types of muscles होते हैं हमारे बॉडी में। First is skeleton muscle, second is smooth muscle and third is cardiac muscle. So कभी कभी ये भी सवाल पूछा जाता है कि स्मूथ मसल्स कहाँ पर सिचुएटेड होते हैं बॉडी में। सो, यहाँ पर आप ये डायग्राम के हेल्प से आपको समझ में आ जाएगा कि आ, कौन से मसल्स कहाँ पर सिचुएटेड होते हैं। सो स्केलेटन मसल्स, इसमें हमें पता चलता है स्केलेटन जो मसल्स होते हैं वो स्केलेटन से ही सिचुएटेड, स्केलेटन की सराउंडिंग ही जो सिचुएटेड होते हैं उसे हम स्केलेटन मसल्स कहते हैं, जिसकी लोकेशंस होती हम सभी को पता है। जैसे कि हम अभी देता डेल्टॉइड, ये जो ये जो इस तरह के जो मसल्स होते हैं वो बेसिकली यहाँ पर सिचुएटेड होते हैं। Then next जो होता है स्मूथ मसल्स। स्मूथ मसल्स जो होते हैं वो इनवॉल्ट्री एक्ट करने वाले मसल्स होते हैं, जो कि inner lining of the stomach या inner lining of the intestine में होते हैं, जिससे कि जो पैरास्टाल्टिक मूवमेंट होती है वो अनकंट्रोलेबल होती है, हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, जिस तरह की स्मूथ मसल्स यहाँ पर होती है। सो, जो यूजुअली प्रेजेंट होती है covering of the wall of internal organs. So cardiac lastly यहाँ पर पूछा गया सवाल कि हार्ट किन चीज़ों से बना होता है या हार्ट की जो फॉर्मेशन होती है वो कौन से आ, किस तरह से होती है, उसकी जो फॉर्मेशन होती है वो कार्डियक मसल से हेल्प से होती है। कार्डियक मसल्स जो होते हैं वो एक्चुअली इनवॉल्ट्री एक्ट करते हैं, उनको कोई स्टिमुलस या हम खुद से उनको कंट्रोल नहीं कर सकते। और जो पूरा हार्ट होता है, हार्ट की वॉल्स होती है, हार्ट के जो कवरिंग, हार्ट की जो कवरिंग होती है, तीन लेयर्स होते हैं, वो पूरी तरह से कार्डियक मसल्स से ही बने होते हैं। सो यहाँ पर आप डायग्राम भी देख पा रहे हो कि कार्डियक मसल्स कैसे होते हैं, स्मूथ मसल्स कैसे होते हैं, स्केलेटन मसल्स कैसे होते हैं। सो इसका जो सही जवाब बनेगा वो बनेगा मसल्स, और मसल्स में भी अगर स्पेसिफाई पूछा जाए तो इसका सही जवाब होगा cardiac muscles. So which of the following is the largest gland in the body? Human body में लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है? Option A thymus, option B kidney, option C liver, option D pancreatitis. So हमने अभी डिस्कस किया कि which is the largest gland in human body. अगर यहाँ पर स्किन का ऑप्शन दिया होता तो यहाँ पर स्किन ही सही जवाब होता, बट यहाँ पर स्किन का ऑप्शन नहीं दिया तो second largest which is the liver, जिसका वेट हमने क्या देखा one forty one point forty four K G to one point sixty six K G के आसपास जो उसका वेट होता है। सो, इसका जो सही जवाब बनेगा वो होगा liver.
Next question is which of the following human cells produce insulin. So insulin produce करने वाली ह्यूमन सेल्स किसे कहा जाता है? सो बेसिकली हम सभी को पता है कि इंसुलिन जो होता है वो हमारे बॉडी में जो ब्लड ग्लूकोज लेवल होता है उसको मेंटेन करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इंसुलिन कहाँ पे प्रोड्यूस होता है मोस्टली कौन से ऑर्गन में? पैंक्रियाज में यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। और यहाँ पर स्पेसिफिकली पूछा गया है कि कौन सी सेल्स से प्रोड्यूस होता है। So option A beta cells, option C F cells, option C alpha cells, option D delta cells. So जो, जो इंसुलिन जो प्रोड्यूस होता है या प्रोड्यूस करने वाली सेल्स होती है वो होती है बीटा सेल्स। सो ये जवाब ये आप ज़रूर ध्यान में रखना क्योंकि ये बहुत से एग्जाम्स में पूछा गया सवाल है। So next question is which of the following control breathing rate of, uh, rate in human. जो, um, ब्रीदिंग, uh, रेट जो होता है उसको कंट्रोल, uh, कहाँ से किया जाता है? Option A cerebellum, option B hypothalamus, option, uh, C thalamus, option D medulla oblongata. So हम, हम ही, हमने सभी ने अभी देखा कि जो हंगर और टेम्परेचर होता है वो कहाँ से कंट्रोल किया जाता है? हाइपोथैलेमस से। सो, जो यहाँ पर ब्रीदिंग रेट जो होता है वो कहाँ से कंट्रोल क-, किया जा सकता है? इसका सही जवाब होगा medulla oblongata. So medulla oblongata कहाँ पर सिचुएटेड होता है? जो ब्रेन स्टेम होता है, हम सभी को पता है इसे ब्रेन स्टेम कहा जाता है। ये जो होता है वो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है। यहाँ पर जो होता है ये हम, हमने अभी डायग्राम में देखा, ये होता है हाइपोथैलेमस, ये होता है सेरेबेलम। सो ये जो मेडुला ऑब्लोंगेटा है यहाँ से हमारा जो ब्रीदिंग रेट है वो कंट्रोल किया जाता है। सो ये सभी को पता होना चाहिए। So next question is respiration result in. जो रेस्पिरेशन होता है उससे क्या हासिल होता है या उस वो रेस्पिरेशन क्यों किया जाता है? Release, release of oxygen, anabolism, release of carbon dioxide and transfer of carbon dioxide. So जब भी हम, अ, इनहेल करते हैं तब ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और एक्सपेल करते हैं तब कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं। सो जो एल्वियोलाई होता है, एल्वियोलाई जो होता है वहाँ पर, उम, थिन ब्लड वेसल्स होती है जो, अ, ऑक्सीजन, अ, जो हीमोग्लोबिन होता है उस पर ऑक्सीडेटेड होता है और कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सपेल करते हैं। सो बेसिकली जो, जो रेस्पिरेशन होता है उसका मोस्टली जो रीज़न होता है वो क्या होता है? Release of carbon dioxide which is a waste product of the body cells, जो ब्लड में कैरी कर कर ऑल्वियोलाई तक लाया जाता है। वहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस, उम, परफॉर्म होती है जहाँ पर ऑक्सीजन, अ, ब्लड सेल्स में ट्रांसफ़र किया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड, अ, रिमूव किया जाता है और वो उसको बाहर बॉडी के बाहर रिलीज़ किया जाता है। सो ये जो रेस्पिरेशन का प्राइमरी प्रिंसिपल है। सो इसका सही जवाब होगा option C. Stress hormone is dash dash. So stress hormone को क्या कहा जाता है? कौन सा स्ट्रेस हार्मोन होता है? Oxytocin, adrenaline, vasopressin and sex hormone. So which is the stress hormone? So इसका जो सही जवाब होगा वो एड्रीनालिन होगा। Adrenaline is the stress hormone. So, I hope अभी तक आपको ये वीडियोस जो है वो पसंद आ रही होगी। सो, मेरा आपसे अनुरोध रहेगा कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि 95% लोग ही है जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, बाकी के लोगों ने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। सो, अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिले, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।